Glycolysis में जब हम लोग ग्लूकोज के ट्रांसपोर्ट पर ध्यान देते हैं तो निश्चित रूप से हमें ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर या sodium ion dependent glucose transporter, जिसे SGLUT भी कहते हैं, उनके बारे में जानने की जरूरत होती है। ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट से बॉडी का मतलब कह सकते हैं हम कि लगभग कई सारे हार्मोन, कई सारे अलग फीचर्स, जैसे एनर्जी का डिमांड, जैसे कार्बन के स्केलेटन का डिमांड, ये तमाम चीजें जुड़ी रहती हैं। तो उस पर्पस से जब हम लोग Insulin के बारे में देखते हैं तो उसमें कई प्रकार के डायबिटीज का स्टडी साइंटिफिक तरीके से किया जाता है। उसमें एक है टाइप वन डायबिटीज मेलिटस, जो कि Insulin डिपेंडेंट है, मतलब यह Insulin के, Insulin की कमी से होता है। ठीक है, अब Insulin की कमी अगर है तो ब्लड में ग्लूकोज का लेवल घटेगा नहीं। इसका मतलब है कि ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा काफी ज्यादा रहेगी, जिससे कि स्ट्रेस रहेगा, दबाव रहेगा, लीवर पर काफी स्ट्रेस रहेगा, ब्रेन पर भी स्ट्रेस रहता है। इन्हीं सब पॉइंट्स पर जब हम चर्चा करते हैं तो हमें दिखता है कि GLUT वन और GLUT टू, जो कि लीवर सेल में ग्लूकोज का ट्रांसपोर्टर है, वहीं पर GLUT थ्री जो है वह ब्रेन सेल्स में है। ये हमेशा मौजूद रहते हैं ब्रेन एंड लीवर सेल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। अर्थात जब ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट का जरूरत हो तब भी, और जब नहीं हो तब भी, यह तीनों प्रकार का ट्रांसपोर्टर जो है वह अपने अपने कोरस्पॉन्डिंग सेल्स में मौजूद रहता है। लेकिन जब बात आती है GLUT फोर के बारे में, आप देख रहे होंगे यहां GLUT फोर है, जब GLUT फोर के बारे में बात आती है तो कहानी बदल जाता है। और यहां क्या होता है कि GLUT फोर जो है वो स्केलेटल मसल्स, कार्डियक मसल्स और एडिपोस टिश्यूज मतलब फैट टिश्यूज में मूव करता है इंट्रासेलुलर वेसिकल्स से। अब मैं इसको थोड़ा सा आपको समझाने की भी कोशिश करूंगा अभी, टू the plasma membrane. मैं इसको एक डायग्राम से आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि ये क्या कह रहा है, तो आपको और भी अच्छा लगेगा। देखिए, ये सेल है, लीवर का सेल है। तो लीवर के सेल में कुछ जो GLUT हैं वो मौजूद रहते हैं हमेशा, ठीक है, ठीक है। जैसे कि मान लो कि GLUT वन ये हमेशा मौजूद है यहाँ पर, ठीक है। अपने स्टेटमेंट में देखा होगा GLUT one and two and GLUT three जो है वो ब्रेन में हमेशा मौजूद रहता है। तो अच्छा, GLUT टू ये लिवर सेल में जो है हमेशा मौजूद रहता है, बाय डिफॉल्ट मौजूद रहता है, इसको कोई मतलब नहीं है, ये बाद में अपना देखता है कि हम क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। उसी प्रकार से जो ब्रेन का सेल है उसमें में उसमें भी जानते हैं न्यूरॉन सबका नाम है, उसमें भी खास तरह का GLUT है जिसे हम लोग GLUT थ्री कहते हैं, ये मौजूद है, ये मौजूद रहता है मेम्ब्रेन में। किंतु जब बात आगे बढ़ती है और पहुंचता है GLUT फोर के बारे में, तो इसके बारे में कुछ अलग स्टेटमेंट है। क्या स्टेटमेंट है? ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस को थोड़ा छोटा कर देते हैं, ठीक है, ये न्यूक्लियस है। और हम सब पढ़े हैं सिक्रेटरी वेसिकल्स के बारे में, ठीक है। ये जो है सिक्रेटरी वेसिकल्स है, इस सिक्रेटरी वेसिकल्स में GLUT फोर मौजूद रहता है और इस GLUT फोर का ट्रांसपोर्ट होता है कहाँ? मेम्ब्रेन तक। और मेम्ब्रेन में क्या होता है, ये सिक्रेटरी वेसिकल जो है वह इस मेम्ब्रेन में मिक्स कर जाता है, फिट हो जाता है, और इस प्रकार से GLUT फोर जो है वह अब यहाँ होता है मेम्ब्रेन में। तो ये है GLUT फोर। ये एग्जाम्पल हमें कहाँ कहाँ दिखता है? ये एग्जाम्पल हमें एडिपोज टिश्यू में दिखता है, एडिपोज सेल में दिखता है जो कि फैट सेल है, एडिपोज सेल में है, वहां यह दिखता है। तो इसका मतलब है कि GLUT फोर जो है वह परमानेंटली नहीं रहता, यह टाइम बीइंग बनाकर सप्लाई किया जाता है। यह बहुत ही अच्छी जानकारी दिमाग में रखने की आवश्यकता है, यही स्टेटमेंट कहता भी है। अब <clears throat> अब क्या है कि ये कब होता है? आंसर होता है ये तब होता है जब Insulin मौजूद होता, होता है। Only when insulin response is found, pancreatic beta cell response is found. तो यह बात स्पष्ट हो जाता है कि ये जो हम लोग डायग्राम बनाए हैं, यह काम तब होता है जब when insulin is present in blood, when Insulin is present in blood. जब ये ब्लड में मौजूद होता है तब ये काम होता है। अब सोचो, हमने कहा कि इंसुलिन की डेफिशिएंसी हो गई, मतलब कोई इंसुलिन नहीं है, तो क्या यह कार्य होगा? हम लोग कहेंगे बिल्कुल नहीं होगा सर। तो क्या GLUT फोर जो है वह प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक पहुंचेगा? हम कहेंगे जी नहीं, ग्लूकोज GLUT फोर जो है वह प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक नहीं पहुंचेगा। इस प्रकार उस तरह के सेल्स में खास तरह की कमियां जो है वह दिखनी शुरू हो जाती है। अब अगले पॉइंट में आता है कि जो डायबिटीज मेलिटस है, due to the lack of insulin in blood, GLUT four incorporation in plasma membrane fails and therefore the hyperglycemia is observed. अब उसका इंटेक ही नहीं होगा। अगर इंटेक नहीं होता है तो रिजल्ट क्या होगा कि ब्लड से ग्लूकोज सेल के अंदर में जाएगा नहीं GLUT फोर के कारण, और इसके कारण हाइपरग्लाइसीमिया में शुगर की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। ओके, साथ ही स्टेटमेंट क्या कहता है कि thus muscles and adipose tissues use fat as a source of energy and fatty acids break down converted to the ketone bodies, that is acetoketone and beta hydroxybutyrate. यह स्टेटमेंट क्या कहता है कि सोचो कि अब जो है, क्योंकि इस सेल में GLUT फोर नहीं है, तो जो ब्लड से ग्लूकोज का आना था वो आना क्या हो गया, क्या वो आ पा रहा है? हम लोग कहना जी नहीं, नहीं आ पा रहा है। यहाँ ग्लूकोज का इंटेक जो है वो क्या हो गया, वो घट गया। घटने के कारण क्या होगा कि सेल का जो एनर्जी डिमांड है वह एनर्जी डिमांड वो किससे पूरा करेगा, वह फैट से पूरा करेगा। तो फैट से वो पूरा करेगा किस चीज का डिमांड, एनर्जी डिमांड। तो इस प्रकार से फैट का बर्न होना शुरू हो जाता है। इसलिए आप गौर करते होंगे जो लोग डायबिटिक होते हैं उनमें फैट सेल्स गलने के कारण वो थोड़े दुबले हो जाते हैं, है ना। हम लोग कहते हैं कि भाई क्या बात है, दुबला गए हैं। और कई बार डॉक्टर सिम्टम में बोलता भी है कि अचानक से बॉडी में, बॉडी का जो फैट है वो खत्म होना शुरू हो जाए तो यह एक प्रकार से डायबिटीज होने की भी निशानी हो सकती है। अब मान लो कोई कसरत कर रहा है या अपने डाइट बैलेंस कर रहा है, अपना लाइफ स्टाइल को ठीक किए हुए है, तो उसका अगर ये, अ, फैट बर्न होता है तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि वो एक नॉर्मल बॉडी मेटाबॉलिज्म का पार्ट है, लेकिन अचानक से सोए सोए बैठे बैठे ये जो काम होना लगे कि फैट बर्न करने लगे ऑटोमेटिकली, तो हम समझ है एक खतरनाक सिम्टम होता है और वह एक डायबिटीज मेलिटस का मेलिटस की पहचान भी हो सकती है। इस प्रकार से इन चीजों को समझना बहुत ही आवश्यक होता है और यह तभी हमें समझ में आता है जब हम GLUT फोर के बनने के तौर तरीके को हम लोग देखते हैं। अब इसी घटना को हम लोग देखते हैं ब्रेन में। जब ब्रेन में इस घटना को देखते हैं तो ब्रेन जो है वो फैट को यूज नहीं कर सकता है। अब देखिए ब्रेन की क्या मजबूरी है। Brain cannot use fat as a source of energy, brain नहीं कर सकता यूज। तो ब्रेन को किस पर डिपेंड करना पड़ेगा? कीटोन बॉडीज पर। और इसका मतलब क्या है कि ब्रेन में कीटो बॉडीज की मात्रा बहुत बढ़ेगी, जिसके कारण कीटो एसिडोसिस भी प्रारंभ हो जाता है, जो कि एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है। इसमें क्या होता है कि नर्व सेल्स डैमेज होने शुरू हो जाते हैं और मरीज का मेमोरी प्रॉब्लम होना शुरू हो जाएगा, उसके बॉडी में अलग-अलग उसके जो सिम्टम्स होते हैं वो दिखने शुरू हो जाएंगे। और यह सब तभी होता है जब उसमें diabetes mellitus insulin dependent GLUT four का सिंथेसिस फॉर्मेशन नहीं होता है। अब आप देखें कि किस प्रकार से यह Insulin रिस्पॉन्स सिस्टम जो है हम लोग GLUT के लिए देख रहे हैं। सब लोग गौर से देखिएगा, बातें आपको अच्छे से समझ में आएंगी। ये जो है ये है Insulin रिसेप्टर्स। हम सब जानते हैं कि Insulin जो है वो आरटीके पाथवे का हिस्सा है, तो इसीलिए हम जानते हैं कि ये आरटीके का स्ट्रक्चर है, ठीक है। और इसमें Insulin रिसेप्टर में क्या होता है, दो बीटा सब यूनिट और दो अल्फा सब यूनिट होता है। आरटीके सबको याद होगा तो सबके दिमाग में ये बातें होंगी। और यहाँ पर Insulin जो है वो बाइंड कर रहा है, देखिए ये Insulin है, ये बाइंड कर रहा है। बाइंड करने के बाद यहाँ एक सिग्नलिंग सिस्टम जो है वो आगे बढ़ता है। बाइंड करने के बाद ये इन, Insulin रिस्पॉन्स सबस्ट्रेट जो है उसके बाद ये फॉस्फेटिडाइल आइनो पी आई थ्री के जो है काइनेज जो है उसको एक्टिवेट करता है। फिर पी के बी है, प्रोटीन काइनेज बी है, वह एक्टिवेट होता है। और इस प्रकार से पी के बी जो होता है वह किसको एक्टिवेट करता है, वह एक्टिवेट करता है कि जो गोल्जी का वेजाइकल है, जिस वेजाइकल में ये देखिए क्या है, GLUT फोर है ना, इसको मेम्ब्रेन से इनकॉर्पोरेट करवा देता है। इस तरह से GLUT फोर मेम्ब्रेन में चला जाता है और वह ग्लूकोज को अंदर भेजना शुरू करता है, जिससे नॉर्मल GLYCOLYSIS क्रेब्स साइकिल जो भी है वो होता है। ये प्रोसेस है।
ठीक है, अब अगर आप समझें इस पूरे प्रोसेस को मैं निगेटिव फॉर्म में रखूं, गौर से देखिएगा, Insulin नहीं बना तो आरटीके एक्टिव नहीं हुआ, तो आईआरएस मतलब Insulin रिस्पॉन्स सबस्ट्रेट जो है नहीं बना, है ना, फॉस्फेटिडाइल इनोसिटोल थ्री थ्री काइनेज जो है वो नहीं बना, प्रोटीन काइनेज बी नहीं बना, यह सिग्नलिंग नहीं हुआ, वेसाइकिल में बना हुआ ये GLUT फोर जो है वो मेम्ब्रेन से फ्यूज नहीं किया, मेम्ब्रेन में GLUT फोर नहीं जुड़ा जुड़ा, मेम्ब्रेन में GLUT फोर नहीं होने के कारण ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट भी नहीं हुआ। ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट नहीं होने के कारण अब इस GLYCOLYSIS को कीटोन बॉडीज पर डिपेंड करना पड़ेगा। किस पर डिपेंड करना पड़ेगा? कीटोन बॉडीज पर। जैसे पायरुविक एसिड है, पायरुविक एसिड क्या है? एक कीटो बॉडीज है, इसमें कीटोन ग्रुप होता है। इस प्रकार से ये सारा काम जो है वो चौपट हो जाता है। और वहीं अगर Insulin आया तो आरटीके एक्टिव हुआ, आईआरएस एक्टिव हुआ, पीआई थ्री एक्टिव हुआ, पीकेबी एक्टिव हुआ, वो उसने वेसाइकिल को लेकर मेम्ब्रेन में जोड़ दिया, मेम्ब्रेन में GLUT जुड़ गया, GLUT फोर, ग्लूकोज जो है वह एंटर कर गया, GLYCOLYSIS हो गया, सारा प्रोसेस जो है एज यूजुअल तरीके से होता है। ठीक है। और कीटो यदि Insulin फेल हो जाता है तो GLYCOLYSIS तो होगा नहीं, रिजल्ट क्या होगा कि जो फैटी सेल्स हैं वो कीटो एसिडोसिस मतलब कीटोन बॉडीज का फॉर्मेशन करेगा और वह सीधे क्रेब्स साइकिल में एंटर करेगा एसिटाइल कोएंजाइम के थ्रू, एनर्जी देगा और इस प्रकार से ब्रेन को एनर्जी जरूर मिलेगा, लेकिन ब्रेन को एक बहुत बड़ा लॉस होगा इस कीटो एसिडोसिस के कारण। अब तो दवाइयाँ अवेलेबल हैं इसलिए बहुत झंझट ये हो नहीं पाता है, लेकिन थोड़ा सा बच बचा कर ही लोग इसको देखने की कोशिश करते हैं। अब हमारे पास है regulation of P K F A one and P B page one. P F K का फुल फॉर्म होता है फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज और पी बी पी एच का वन का फुल फॉर्म होता है फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेटेज। यह दोनों एक दूसरे का अपोजिट काम करने वाला एंजाइम होता है। देखो फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज क्या करता है, अगर हमसे कोई पूछता है फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज क्या करता है, तो हम कहते हैं कि ये फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट से, है ना, क्या बना देता है, फ्रुक्टोज बिस फॉस्फेट। तो फ्रुक्टोज कौन सा बिस फॉस्फेट, वन सिक्स बिसफॉस्फेट, यही काम करता है वो। इसमें वह एटीपी का खर्चा करता है, एटीपी का एक फॉस्फेट जो है गामा फॉस्फेट, उसका उपयोग करता है और यही इस एंजाइम का काम है, है ना। अर्थात ये फॉस्फेट को एटीपी से निकालकर सबस्ट्रेट में जोड़ देता है। ये हम लोग पढ़ते आए हैं GLYCOLYSIS का ये स्टेप। इसी प्रोसेस को अगर उलट दें, ठीक है ना, सोचो कि अगर इसी प्रो-, प्रोसेस को हम लोग अगर उलट दें कि हम लोग जो है फ्रुक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट से एक फॉस्फेट लेकर उसको एडीपी को दे दें और एटीपी बना दें, तो एंजाइम का नाम क्या होगा? फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेटेज। वैसे फॉस्फोराइलेज का अपोजिट है फॉस्फेटेज। फॉस्फेटेज में क्या होता है? फॉस्फेट रिलीज कर दिया जाता है। तो पहला मतलब क्लियर हो गया कि दोनों एक दूसरे का उल्टा काम करता है, है? अब है अगर सेल में एक्सेस अमाउंट ऑफ एटीपी हो या साइट्रेट हो, तो ये दोनों क्या होता है? फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज वन को इनहिबिट कर देता है। <clears throat> ये हम सब पढ़े हुए हैं, ठीक है, ऐसा कर देता है। जबकि वहीं पर अगर सेल में सीएमपी या एडीपी ज्यादा हो तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि सेल में एटीपी खर्चा हो गया और अब एडीपी या एमपी बता रहा है कि सेल में एटीपी की डिफिशियंसी है। इसको मैं थोड़ा समझा भी देता हूं। देखिए आप गौर करेंगे, मैं एक डायग्राम बना रहा हूं। एक टोकरी में बहुत सारा आम है, ठीक है, बहुत सारा आम है एक टोकरी में, और एक टोकरी में बहुत सारा आम का गुठली है, ठीक है। तो हम किसी को अगर ऑफर करेंगे तो क्या करेंगे? आम वाली टोकरी करेंगे, लीजिए आम है खाइए। इस गुठली वाला टोकरी का मतलब क्या होगा कि आम का खर्चा हो गया, लोगों ने आम को खाकर गुठली छोड़ दिया। ये आम जो है वो एटीपी है, ठीक है। एटीपी ऑफर होगा कि भाई लीजिए एनर्जी से भरा हुआ लाल लाल एटीपी रिसीव करिए। वहीं पर ये जो गुठली वाला हिस्सा है यह है एडीपी या एएमपी, मोनोफॉस्फेट या डाइफॉस्फेट, ठीक है। तो सेल में अगर हमको GLYCOLYSIS करवाना है तो ये GLYCOLYSIS किस कंडीशन में हमको ज्यादा करवाने की जरूरत है? जब एटीपी मतलब भरा हुआ है या जब एडीपी या एएमपी भरा हुआ है? तो आंसर होता है जब एडीपी या एएमपी भरा हुआ है तब हमको बहुत सारा GLYCOLYSIS कराने की जरूरत होती है ताकि ये कन्वर्ट हो जाए किस चीज में, वापस फलदार आम में, अर्थात एटीपी में। यह जो डायग्राम है यह अपने बताता है सेल के रेगुलेशन में अगर ATP by ADP more than one हो तो इसका रिजल्ट क्या होगा कि cell has enough ATP and may not need need to, और उसको जरूरत नहीं है कि ये GLYCOLYSIS करे, may not need to run glycolysis, पहला। दूसरा कहता है कि एटीपी बाय एडीपी का ratio is less than one, इसका मतलब है cell is having ATP deficit, cell के पास एटीपी की कमी है एंड GLYCOLYSIS may run, glycolysis यहां पर हो सकता है। तो अगर एटीपी बाय एडीपी एक से ज्यादा, इसका मतलब क्या है, ज्यादा एटीपी है। मान लो कि मोर देन वन कब होता है मैथमेटिक्स में, मान लो कि एटीपी दो हो और एडीपी एक हो, इसका वैल्यू हमेशा एक से ज्यादा होगा। और एटीपी बाय एडीपी एक से कम हो, इसका मतलब है कि एटीपी एक हो तो एडीपी दो हो, मतलब आम कम हो और गुठली ज्यादा हो, इसका मतलब क्या है कि वह सिस्टम कमी झेल रहा है और वहां पर GLYCOLYSIS को रन कराना चाहिए। यही इसका मुद्दा कहता है। तो इसी को एक समझाया गया है इस प्रकार से, और इसको समझना बहुत ही आसान है। इस तरह की चीजों को देखिए, मैं इसको समझाता हूं आप लोगों को। हम्म, अब देखिए, फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट से फ्रुक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट बनेगा, GLYCOLYSIS का प्रोसेस है।
इसमें जो एंजाइम होता है उसका नाम होता है फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज। इस फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज में एक मॉलिक्यूल एटीपी खर्च होता है और एडीपी बचता है, मतलब आम का खर्चा हुआ, गुठली बच गया। और फ्रुक्टोज में एक जो है फॉस्फेट वो पहले पोजीशन पर जुड़ जाता है। यह बहुत ही एनर्जी रिच है और इससे फर्दर जो है वो GLYCOLYSIS कंडक्ट होता है और वो पाइरुवेट में जो भी बनना है वो बनता है। लेकिन सोचिए कि अगर फ्रुक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट बहुत ज्यादा है तो सेल क्या करता है कि उसको उलट कर वापस फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट बनाता है, जिसका उपयोग होता है ग्लूकोज नियोजेनेसिस में, मतलब कि उसे वापस हम कोई दूसरे काम में उसको यूज कर सकते हैं। इस काम में क्या होता है, एक मॉलिक्यूल वाटर यूज किया जाता है और एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट निकाल दिया जाता है। ये इनऑर्गेनिक फॉस्फेट जो है वो निकल गया, मतलब ये हाइड्रोलिसिस है। तो ये देखिए जो फॉस्फो वन सिक्स बिसफॉस्फेटेज है और ये फॉस्फोफ्रुक्टोकाइनेज, इसमें एक बड़ा खास डिफरेंस है। क्या ये जो क्लास है इस एंजाइम का वह है ट्रांसफरेज, ठीक है, जबकि एफबीपीएच का जो क्लास है वह है हाइड्रोलेज। हाइड्रोलेज क्यों है? क्योंकि इसमें पानी के प्रेजेंस में इनऑर्गेनिक फॉस्फेट रिलीज करता है, ठीक है। तो ये चीज भी समझना बहुत ही जरूरी होता है। अब यहां पर कुछ फैक्ट्स लिखा हुआ है, उस फैक्ट्स पर हमें काम करने की आवश्यकता होती है। अब देखो एटीपी, अगर एटीपी ज्यादा होगा तो वह इस प्रोसेस को क्या करेगा, रोक देगा। अगर एडीपी ज्यादा होगा तो वह इस प्रोसेस, प्रोसेस क्या करेगा, अलाउ करेगा। एएमपी ज्यादा रहेगा तो प्रोसेस को अलाउ करेगा, साइट्रेट ज्यादा रहेगा तो प्रोसेस को रोक देगा। यह इसका बेसिक मैकेनिज्म है काम करने का। तो इस प्रकार से GLYCOLYSIS का एक जो एक एडवांस डिस्कशन था वह यहाँ समाप्त होता।